इसके पहले आपको बताते चले, गृह मंत्री अमित शाह, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह लालकृष्ण आडवाणी के घर पर पहुंचे हैं। BJP के वरिष्ठ नेता, पूर्व प्रधानमंत्री और गृह मंत्री, उप प्रधानमंत्री और गृह मंत्री रहे लालकृष्ण आडवाणी का आज जन्मदिन है।
रहे हैं उससे ठीक पहले केंद्रीय गृह मंत्री Amit Shah, defence minister Rajnath Singh, Bharatiya Janata party के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा और उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू भी पहले ही यहां पर पहुंच चुके हैं लाल कृष्ण आडवाणी को जन्मदिन की बधाई देने के लिए।
देखिए तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं।
कल जब भारतीय जनता पार्टी की राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक हुई थी तो डिजिटली लालकृष्ण आडवाणी इस बैठक में जुड़े हुए थे। ये उनका चौरानवेवां जन्मदिन है और इस अवसर पर
तो ये तस्वीर जो आप देख रहे हैं दरअसल लालकृष्ण आडवाणी के घर की तस्वीर है। आज उनका चौरानवा जन्मदिन है और इस मौके पर प्रधानमंत्री narendra modi भी उन्हें आडवाणी को शुभकामनाएं देने के लिए, जन्मदिन की बधाई देने के लिए पहुंचे हैं। और इसके पहले प्रधानमंत्री ने जन्मदिन की बधाई tweet के माध्यम से भी दी। लालकृष्ण आडवाणी का जन्म 8 नवंबर 1927 को हुआ था।
जो सिलसिला है वो प्रारंभ हो चुका है। BJP के फाउंडर मेंबर रहे हैं लालकृष्ण आडवाणी। भारतीय जनता पार्टी की जो स्थापना हुई थी उसमें लालकृष्ण आडवाणी का महत्वपूर्ण योगदान रहा है और आज BJP जिस मुकाम पर है उसको यहां तक पहुंचाने में भी अटल आडवाणी की जोड़ी का जो योगदान है वो भुलाया नहीं जा सकता। BJP में कहा जाता था कि जो अटल आडवाणी का युग है वो भारतीय जनता पार्टी का स्वर्णिम युग है, क्योंकि दो सांसदों की पार्टी हुआ करती थी। वहां से लेकर सत्ता के शिखर तक का जो BJP ने सफ़र तय किया उसमें लालकृष्ण आडवाणी का योगदान भी सबसे महत्वपूर्ण माना जाता है। और इस बात को याद करते हुए एक परिवार के तरीके तरीके से जो पार्टी के बुजुर्ग नेता हैं, वरिष्ठ नेता हैं, उनको सम्मान देने की जो परंपरा रही है भारतीय जनता पार्टी में, उसी का निर्वहन करते हुए यहाँ पर प्रधानमंत्री narendra modi लालकृष्ण आडवाणी के आवास पर पहुंचे हुए हैं और उनको जन्मदिन की बधाई दे रहे हैं। इस वक्त BJP के तमाम टॉप लीडर्स जो हैं वो lk advani के घर के अंदर हैं और इस मौके पर birthday केक काटा जाएगा और उसके बाद एक एक करके लालकृष्ण आडवाणी को सभी नेता उनको उनके जन्मदिन की बधाई देंगे। वीडियो जर्नलिस्ट पंकज के साथ रविकांत राय, Times Now Navbharat.
तो देखा आपने लाल लालकृष्ण आडवाणी के घर के बाहर से मेरे सहयोगी रविकांत राय की रिपोर्ट बता रहे हैं कि प्रधानमंत्री narendra modi पहुंचे हैं लालकृष्ण आडवाणी को जन्मदिन की शुभकामनाएं देने के लिए। हालांकि प्रधानमंत्री मोदी ने tweet के माध्यम से पहले शुभकामनाएं जरूर दी और इसके अलावा आपको ये भी बताते चले गृह मंत्री अमित शाह भी पहुंचे हैं। ये देखिए दरअसल ये जो काफिला है ये काफिला लालकृष्ण आडवाणी के घर के अंदर जाने का है। गृह मंत्री अमित शाह, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह भी इस दौरान लालकृष्ण आडवाणी के घर पर पहुंचे हैं। BJP के वरिष्ठ नेता और पूर्व उप प्रधानमंत्री रह चुके हैं लालकृष्ण आडवाणी। कई महत्वपूर्ण जिम्मेदारियां उन्होंने निभाई है। गृह मंत्री भी रह चुके हैं पूर्व में, और ये कहा जाए एक महत्वपूर्ण योगदान खासतौर से आ, कहा जा सकता है। दो सांसदों वाली BJP को मौजूदा शिखर तक, सत्ता तक पहुंचाने में लालकृष्ण आडवाणी की भी कितनी महत्वपूर्ण भूमिका है ये हम सभी जानते हैं। और खासतौर से अगर पार्टी की बात करें तो उसमें भी उनका एक मजबूत कद, एक मजबूत ओहदा रहा है। उन्नीस सौ बयालीस से जब उन्होंने अपने राजनीतिक करियर की शुरुआत की तब से लेकर आज तक उनकी एक महत्वपूर्ण भूमिका जरूर हमेशा समय-समय पर नजर आती है। ये तस्वीर आप देखिए, आज उनके जन्मदिन पर, चौरानवे जन्मदिन पर खुद प्रधानमंत्री पहुंचे हैं शुभकामनाएं देने के लिए। मेरे सहयोगी रविकांत इस समय मेरे साथ में मौजूद है। रविकांत, जल्दी से बता दीजिए कि कौन-कौन पहुंचा है लालकृष्ण आडवाणी को शुभकामनाएं देने के लिए birthday पर।
देखिए नैना, आमतौर पर यह देखा गया है कि जब भी प्रधानमंत्री दिल्ली में मौजूद रहते हैं और लालकृष्ण आडवाणी का जन्मदिन होता है तो वो उनके आवास पर पहुंचकर उनको जन्मदिन की बधाई देते हैं। इस वक्त मैं लालकृष्ण आडवाणी के आवास के ठीक बाहर मौजूद हूं और यहाँ की तस्वीरें दिखा दें आपको। सबसे पहले कुछ ही देर पहले जो प्रधानमंत्री हैं वो लालकृष्ण आडवाणी के घर के अंदर पहुंचे हैं उनको जन्मदिन की बधाई देने के लिए। लेकिन उससे पहले BJP के जितने भी बड़े नेता हैं जो लालकृष्ण आडवाणी के अंडर में काम कर चुके हैं, वो तमाम बड़े नेता भी इस घर के अंदर मौजूद हैं। केंद्रीय गृह मंत्री Amit Shah, डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह, भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा और उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू, ये लोग लालकृष्ण आडवाणी के घर के अंदर मौजूद हैं। आज उनका चौरानवें जन्मदिन है और जिस तरीके से पार्टी के लिए उनका योगदान है और BJP ये लगातार कहती है कि BJP एक जितने भी BJP के वरिष्ठ नेता हैं उनको परिवार के अभिभावक की तरीके मानती है और बुजुर्ग होने के बावजूद जो उनका सम्मान है पार्टी में वो सभी को स्वीकार है। और इसी को दिखाते हुए प्रधानमंत्री खुद यहाँ पर आए हैं लालकृष्ण आडवाणी को जन्मदिन की बधाई देने के लिए। कल जब भारतीय जनता पार्टी की राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक हुई थी उसमें कोविड प्रोटोकॉल के तहत जो लालकृष्ण आडवाणी है वो डिजिटली जुड़े हुए थे, उन्होंने कार्यकारिणी में हिस्सा लिया और इस बात का बाकायदे जिक्र किया गया राष्ट्रीय कार्यकारिणी के द्वारा। तो दो सांसदों वाली जो पार्टी थी वो सत्ता के शिखर तक पहुंची, तो उसमें लालकृष्ण आडवाणी और अटल बिहारी वाजपेयी का जो योगदान है वो किसी भी कीमत पर भुलाया नहीं जाता और पार्टी इस बात को बखूबी मानती है। इसलिए पार्टी के जितने भी बड़े नेता हैं हर जन्मदिन पर लालकृष्ण आडवाणी को उनके जन्मदिन की बधाई देने के लिए उनके आवास पर आते हैं, उनके साथ जो मोमेंट्स हैं उनको याद करते हैं कि पार्टी का सफ़र कैसे रहा, किस तरीके से पार्टी यहां पर पहुंची और उसी सिलसिले को निभाते हुए प्रधानमंत्री narendra modi भी यहां पर पहुंचे हुए हैं और उनके साथ उनके जो कैबिनेट के वरिष्ठ सदस्य हैं वो भी मौजूद हैं। इसके साथ ही भारतीय जनता पार्टी के जो राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं जेपी नड्डा, वो भी इस वक्त लालकृष्ण आडवाणी के आवास के अंदर मौजूद हैं।
बिल्कुल, और अपने दर्शकों को हम ये भी बताते चलें, अपने उम्र स्वास्थ्य के लिहाज से अगर देखा जाए रविकांत, भले ही सक्रिय राजनीति से लालकृष्ण आडवाणी उतने ज्यादा संपर्क में ना हो, उससे दूर हो, लेकिन एक समय में किस तरह से उन्होंने पार्टी को नीचे से ऊपर तक पहुंचाया, उसमें उनका योगदान जितना महत्वपूर्ण है ये शायद पार्टी के तमाम बड़े नेता भी बखूबी जानते हैं। आप जरा ये भी बताएं कि क्या आज उनके जन्मदिन पर भी पार्टी की तरफ से कुछ कार्यक्रम है, कुछ किया जाएगा?
देखिए, इससे बड़ा जन्मदिन का उत्सव क्या हो सकता है कि जब भारत के प्रधानमंत्री और कभी narendra modi उनके अंडर में भी काम किए हुए हैं, वो तमाम जो लोग हैं जो इस वक्त रूलिंग पार्टी में सत्ता में बड़े-बड़े पदों पर मौजूद हैं, वो सारे लोग लालकृष्ण आडवाणी को उनके birthday पर उनको विश करने के लिए उनके आवास पर ही हैं। चूँकि कोविड का माहौल है इसलिए कोविड प्रोटोकॉल को ध्यान में रखते हुए मैक्सिमम लोगों को अंदर जाने की अनुमति नहीं दी गई है, क्योंकि लालकृष्ण आडवाणी के स्वास्थ्य को ख्याल में रखते हुए ये पूरा कार्यक्रम आयोजित किया गया है। तो इस वक्त प्रधानमंत्री भी नैना अंदर हैं, होम मिनिस्टर अंदर हैं, डिफेंस मिनिस्टर अंदर हैं, उपराष्ट्रपति हैं और भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष।
जी जी रविकांत,
और जैसे ही ये नेता यहाँ से जन्मदिन की बधाई देने के बाद बाहर निकलेंगे, और भी बहुत सारे लीडर्स जो हैं वो लगातार कतार में वेट कर रहे हैं लालकृष्ण आडवाणी को।
बिल्कुल रविकांत। रविकांत, मैं आपका रुख करती हूँ। मेरे सहयोगी अमित भी इस समय मेरे साथ में न्यूज रूम से जुड़े हैं। अमित, इसमें कोई दो राय नहीं और ये खुद पार्टी के आला नेता भी जानते हैं कि आज जिस मजबूत इमारत को, BJP की मजबूत इमारत को जो देखा जाता है, उसकी आधारशिला रखने वाले यही वो दिग्गज नेता हैं जिसमें से एक लालकृष्ण आडवाणी का भी नाम है। कितनी महत्वपूर्ण उनकी भूमिका रही है, आज उनका जन्मदिन मनाने के लिए खुद प्रधानमंत्री भी पहुंचे हैं।
देखिए, मुझे लगता है कि आज BJP जिस शिखर पर पहुंची है, भले ही आज प्रधानमंत्री narendra modi पार्टी के सबसे बड़े नेता हैं, लेकिन इसकी अगर शुरुआत की जाए, जब 1980 में जब पार्टी बनी, भारतीय जनता पार्टी बनी, तो इसके बाद से देखिए तो चौरासी में सिर्फ दो सीटें थी उनके पास, और दो सीटों के बाद जो कहा जाता है धीरे धीरे जब BJP का चेहरा भले ही अटल बिहारी वाजपेयी बने हो, प्रधानमंत्री वो बने हो, लेकिन जो पार्टी में जो असली संगठन का काम है, जो पार्टी को जो घर घर तक पहुंचाने काम, लोगों तक पहुंचाने काम, कार्यकर्ताओं को जो जोड़ने काम, वो लालकृष्ण आडवाणी ने कहा। लालकृष्ण आडवाणी को सही मायने में जो संगठन का आदमी है वो माना जाता है, और उन्होंने इस इस पार्टी को उस स्थिति में पहुंचाया। अगर आप कहें तो 89 में जब रथ यात्रा निकली थी भगवान राम को लेकर अयोध्या से, सोमनाथ से अयोध्या वाली, उसने उस, उसने एक, एक तरह का टर्निंग पॉइंट था पूरी भारतीय जनता पार्टी को, जिसने BJP को मेन स्ट्रीम में लाकर खड़ा किया। तो लालकृष्ण आडवाणी की भूमिका, लालकृष्ण आडवाणी की जो का जो मार्गदर्शन और लालकृष्ण आडवाणी को जो एक, एक, एक वरिष्ठ नेता के रूप में पूरी पार्टी मानती है, उसी का नतीजा है कि आज तमाम लोग भले ही उस लगातार वो कटे हुए हैं राजनीति से, सक्रिय राजनीति से वो अब दूर हैं, लेकिन उनका सम्मान हमेशा बना रहता है।
जी जी हम्म
और ख़ास तौर से प्रधानमंत्री मोदी, क्योंकि प्रधानमंत्री मोदी का जुड़ाव इसलिए भी बहुत ज़्यादा है क्योंकि वो गुजरात से ही लगातार सांसद रहे हैं और उनका एक पर्सनल अटैचमेंट था। और इससे पहले भी जब यहाँ पर संगठन मंत्री के तौर पर narendra modi थे तो कहा जाता है कि लालकृष्ण आडवाणी और narendra modi में काफी नजदीकी थी, तो दोनों के बीच रिश्ता बहुत अच्छा था, बहुत अच्छी केमिस्ट्री थी और एक तरह से अपने गुरु के तौर पर वो देखते थे लालकृष्ण आडवाणी को।
जी। हम्म।
तो यही वजह है कि आज वो वहां पर।
बिल्कुल, और अमित अभी ये भी वजह मानी जा सकती है कि समय समय पर जब भी मार्गदर्शन की जरूरत होती है तो लालकृष्ण आडवाणी से जरूर मार्गदर्शन लेते हैं खुद प्रधानमंत्री मोदी भी और पार्टी के तमाम दिग्गज नेता भी। अमित और रविकांत, आप दोनों का बहुत बहुत शुक्रिया।